नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं मैं अपने YouTube चैनल टोटल वैकेंसी पर। तो दोस्तों, बिहार स्वास्थ्य विभाग और BTSC के माध्यम से आज के डेट में कई सारे सूचनाएं निकल कर आ रहे हैं। इस वीडियो के माध्यम से उन्हीं सूचनाओं के बारे में बताने वाला हूं। यहां पर जो कि जानकारी, कई सारी खुशखबरी भी यहां पर निकल कर आ रहे हैं। साथ ही में BTSC Anm दस हज़ार सात सौ नौ को लेकर के, काउंसलिंग को लेकर के और भी बहुत सारे यहाँ पर अपडेट्स जो कि Anm दस हज़ार सात सौ नौ के लिए बताने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहेगा, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताए जाएंगे। जो भी स्वास्थ्य कर्मचारी हो, चाहे आप ड्रेसर हो, चाहे आप लैब टेक्नीशियन हो, चाहे आप जीएनएम हो, सभी के लिए कुछ ना कुछ यहाँ पर बहाली को लेकर के या फिर कोई और की चीज़ों को लेकर के, वेतन को लेकर के, सभी कुछ के लिए यहाँ पर जानकारी होने वाला है। तो जो भी चैनल पर नए आए हो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि रोजाना के अपडेट जो भी बिहार स्वास्थ्य विभाग और BTSC के माध्यम से रोजाना के अपडेट्स रहते हैं वो आपको हमारे चैनल के माध्यम से यानी कि टोटल वैकेंसी के शाम पाँच बजे एक वीडियो आ जाता है, जिसके माध्यम से आप लोग को रोजाना के अपडेट्स पता चल जाते हैं। तो इस वीडियो को जरूर जरूर प्यार दिखाइएगा, क्योंकि इस वीडियो में थोड़ा बहुत मेहनत बहुत ज़्यादा लगता है। कई दर्जनों अखबार यहाँ पर खोजता हूँ, उसके बाद आप लोग तक ये जानकारी पहुँचाता हूँ। तो जरूर जरूर इस वीडियो को अपने सभी साथियों के साथ शेयर कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और आपको सभी नोटिसों के बारे में यहाँ पर जानकारी देते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं जानकारी देने वाला हूँ Anm दस हज़ार सात सौ नौ को लेकर के BTSC के माध्यम से आज के डेट में। जी हाँ साथियों, जो भी जानकारी रहेगा वो आज का ही रहेगा। ये जानकारी तो कल की है, पर यहाँ पर सूचना आज के डेट में यहाँ पर पब्लिश किया गया है। देखिए सूचना क्या कह रहा है यहाँ पर, देखिए काउंसलिंग को लेकर के एक बड़ी अपडेट आ चुकी है। काउंसलिंग है जो कि आप लोगों का जो कि मार्च के ही अंतिम में यहाँ पर गांधी मैदान, ज्ञान भवन गांधी मैदान पटना में मार्च के अंत तक यहाँ पर होने वाला है, जिसमें कि यहाँ पर यह भी बता दिया गया कि लगभग 50 दिनों का समय लगेगा काउंसलिंग में। यानी कि मैं जैसा कि लगातार कह रहा था, दो महीने का समय काउंसलिंग में लगेगा और दो महीने का समय यहाँ पर भी निकल कर आ रहा है। तो यहाँ पर आप लोग के लिए एक बड़ी खबर है दोस्तों कि काउंसलिंग के लिए हो सकता है कि यहाँ पर आप सभी को 28 तारीख से कुछ ना कुछ यहाँ पर सूचनाएं BTSC के माध्यम से देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि 31 तारीख से हो सकता है कि काउंसलिंग की पालियों को भी शुरुआत करने की बात किया गया है। ये एक टेंडर निकाला गया है जहां पर कि 31 तारीख तक सभी सामग्री, चाहे वो खाने पीने की हो, चाहे वो डेस्क हो, क्योंकि डेस्क टेबल भी यहाँ पर करीबन 30 टेबल मंगाने का यहाँ पर टेंडर जारी किया गया है। तो ये एक अपडेट, बड़ी अपडेट आप सभी के लिए है कि जल्द ही आप सभी के लिए काउंसलिंग में, जैसा कि बता रहा था कि अप्रैल में होगा, और यहाँ पर 1 अप्रैल से पूरी गुंजाइश है कि काउंसलिंग आप सभी के लिए शुरुआत होने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, ये जानकारी तो हो गया। एक और अपडेट Anm दस हज़ार सात सौ नौ को रिलेटेड में ही है। कई सारे स्टूडेंट्स यहाँ पर जो कि इसके जो कि चीज़ के लिए चिंतित थे, तो यहाँ पर मैं वो एक्सप्लेन कर देना चाहता हूँ। ये विज्ञापन Anm का ही जब यह भर्ती ऑनलाइन आवेदन तरीके से आमंत्रित किया गया था, उसी में ये सूचना जारी किया गया था। यहाँ पर अगर आप बारहवें नंबर पॉइंट पर देखोगे तो ये बताया गया है कि विज्ञापन यानी कि BTSC की जो कि दस हज़ार सात सौ नौ की परमानेंट भर्ती आई है, उसे में यहाँ पर यह बता दिया गया है कि आप लोगों को हो सकता है कि एसएमएस के माध्यम से या फिर ईमेल के माध्यम से या फिर आपके नंबर पर कोई भी कॉल BTSC के माध्यम से या फिर कोई भी सूचना BTSC के माध्यम से नहीं आए। आपको इसके लिए जानने के लिए इनके ऑफिशियली साइट जो कि BTSC है और एक परीक्षा है दोनों पर आपको विजिट करना होगा लगातार, या फिर आपको यहाँ पर कोई समाचार पत्रों के माध्यम से आपको अपडेट दिया जा सकता है। यहाँ पर यह बात बताया गया है कि एसएमएस या फिर ईमेल के माध्यम से या फिर आपका मोबाइल नंबर के माध्यम से कोई अपडेट नहीं दिए जा सकते हैं। आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर जरूरी जो ज़रूर है। यहाँ पर अगर आपका मोबाइल नंबर अगर आप खो जाता है तो आप लोग काउंसलिंग कॉल लेटर नहीं डाउनलोड कर सकोगे और आने का प्रक्रियाओं के लिए बहुत सारे यहाँ पर आपके नंबर से होंगे। तो यहाँ पर नंबर तो जरूरी है, लेकिन यहाँ पर आप एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, ईमेल आईडी और एसएमएस हो सकता है कि BTSC के माध्यम से नहीं निकालना जो कि दिया जाए, क्योंकि बहुत सारी भर्तियाँ में दिया जाता है, पर इस भर्ती में हो सकता है कि नहीं दिया जाए। क्योंकि देखिए अगर स्क्रूटनी का भी बात किया जाए तो एसएमएस किसी के भी मोबाइल पर या फिर ईमेल आईडी किसी के भी मोबाइल पर नहीं आया है। देखिए यहाँ पर यही बात किया गया है, एसएमएस या फिर ईमेल आईडी के माध्यम से अभ्यर्थियों को सूचित किए जाने का जो कि वैधता नहीं किया जाता है या फिर वैधता नहीं होगी। साथ ही में दोस्तों बिहार स्वास्थ्य विभाग के ऑफिशियली साइट से कुछ यहाँ पर नए सूचना जारी किए गए। यहाँ पर आप सभी देख सकते हो स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से ही विभिन्न आयोग स्वास्थ्य स्थानों पर दवा के लिए उपलब्धता को सुनिश्चित करने के लिए ये लेटर जारी किए गए हैं। यहाँ पर बताया जा रहा है कि जल्द से जल्द जो कि ये सभी दवाएँ को यहाँ पर अस्पतालों में पहुँचाया जाए और विभिन्न स्वास्थ्य आप कह सकते हो केंद्रों पर यहाँ पर रहना सुनिश्चित किया जाए। इसको लेकर के ये सूचना होने वाला है दोस्तों। साथ ही में एक और सूचना जारी किया गया है जो कि चिकित्सक के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। तो जो भी चिकित्सक हमारे वीडियो को वॉच कर रहे हैं आप सभी इसे देख लीजिएगा। राजकीय चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पतालों के लिए सूचना जारी किया गया है बिहार स्वास्थ्य विभाग के ऑफिशियली साइट से। साथ ही में दोस्तों एक बड़ा अपडेट यहाँ पर आप सभी के लिए आ रहा है। सारण की तरफ से बकाया वेतन देने के लिए दस हजार रुपए घूस लिए गए हैं, हेल्थ मैनेजर ने धराया है। जी हाँ साथियों, जैसा कि आपको पता होगा अभी के समय में क्या हो रहा है, Anm में जो कि अठासी सौ तिरपन हो चाहे वो कोई भी संविदा पर कार्य कर रहे हो, उन लोगों को सैलरी में थोड़ा बहुत दिक्कत हो रहा है। किन्हीं को आठ महीने से रुका हुआ है, किन्हीं को चार महीने से रुका हुआ है, किन्हीं को दो महीने से रुका हुआ है। तो यहाँ पर पैसे नहीं मिलने के कारण से बकाया वेतन तो है ही, और उसी के लिए जो कि घूस लिए जा रहे हैं कि आपका वेतन तभी मिलेगा जब आप हमें घूस दीजिएगा या फिर जो भी। इसके लिए भी जानकारी आई है कि जानकारी के अनुसार जो कि स्वास्थ्य केंद्र में नर्स पिंकी देवी ने बकाया वेतन भुगतान के लिए दस हजार रुपये डिमांड किए जा रही थी। यहाँ पर ये अपडेट दिया गया। साथ ही में दोस्तों आज ही के डेट में एक और बड़ा खबर यहाँ पर आ, जो कि तेजस्वी यादव के माध्यम से यहाँ पर जारी हो चुका है। ये आज का न्यूज़ है, आपका दैनिक जागरण में यहाँ पर ये न्यूज़ दिया गया है। उप मुख्यमंत्री बोले बिहार के आगे बढ़ने के लिए देश आ, जो कि विकसित नहीं हो सकता। यहाँ पर बताया गया है कि तेजस्वी बोले हैं कि 10 लाख युवाओं को नौकरी देने का वादा किया है और उसे पूरा भी करेंगे। अंतिम चरण पे बहुत सारी बहालियां हैं जो कि चल रहे हैं, उसके बारे में यहाँ पर रिकॉर्डिंग में जानकारी दिया गया है। साथ ही में करीबन यहाँ पर स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से डेढ़ लाख भर्ती जो कि निकलने वाली है उसके बारे में भी अपडेट दिया गया है। आप सभी पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो। साथ ही में दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा जेई की बहाली को लेकर के, तो जेई की बहाली को लेकर के भी एक बड़ा अपडेट आ चुका है। आप सभी यहाँ पर देख सकते हो।
एक लेटर भी जारी कर दिया गया है आप सभी को बहाली को लेकर के, तो जल्द ही आप सभी के लिए बहाली देखने को मिल सकता है दोस्तों। और आशा लगाया जा रहा है कि अप्रैल के बाद ही यह भर्ती आप सभी को देखने को मिलेंगे जेई के लिए BTSC वाले। तो यही कुछ अपडेट्स बिहार स्वास्थ्य विभाग और BTSC के माध्यम से आज की डेट में जारी किए गए थे। जी हाँ साथियों, ये सभी जानकारियां आज के आज का होने वाला और ये सभी जानकारी मैंने आप लोग को बताया आज का है। और साथ ही में और भी जो कि कई सारी जानकारियाँ जो कि पुरानी है जरूर, लेकिन आप सभी को मैं बता देना चाहता हूँ कई सारे जीएनएम के अभ्यर्थी भी इस चैनल पर जुटे हुए होंगे, वो भी बहाली को लेकर के वेट कर रहे होंगे। ड्रेसर की जो कि स्टूडेंट्स होंगे वो भी लगातार बहाली को लेकर के वेट कर रहे होंगे। देखिए दोस्तों, जो भी जानकारी आती है वो मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, पर कोई जानकारी जब यहाँ पर ऑफिशियली तरीके से आएगा तब मैं और भी अच्छे से तरीके से जान बता सकता हूँ। पर अभी तक के अनुसार जीएनएम की भी बहाली को लेकर के कई सारे स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं, उन लोगों का नियमावली नहीं तैयार किया गया है। ड्रेसर के लिए भी वही कार्य है, यहाँ पर उनके लिए भी BTSC के माध्यम से नियमावली तैयार नहीं किया गया। जैसे इनके बारे में कोई भी अपडेट आता है, लैब टेक्नीशियन हो, चाहे फार्मासिस्ट हो, चाहे जीएनएम हो, तुरंत से तुरंत आपको हमारे चैनल पर जानकारी दी जाएगी। तो आप लोग को घबराना नहीं है, आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है। जी हाँ साथियों, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि कोई भी सूचना, कोई भी इसके रिगार्डिंग में संसद में या फिर कोई भवन में कोई भी यहाँ पर रिगार्डिंग सूचना होता है तो आपको तुरंत से तुरंत जानकारी दे दूंगा। तो निश्चित रहिएगा दोस्तों, मिलते हैं क्वेश्चन में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you for watching video. मिलते हैं क्वेश्चन में। अगर आज का अपडेट्स आपको पसंद आए तो नीचे जरूर जरूर कमेंट करके अपनी जानकारी राय दीजिएगा। साथ ही में जो भी आप लोग डेली बाई डेली अपडेट्स पाना चाहते हो तो रोजाना पाँच बजे का वीडियो आप लोग मिस मत कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, चाहे वो आप स्वास्थ्य विभाग में नौकरी लेना चाहते हो, चाहे आप स्वास्थ्य विभाग में नौकरी कर रहे हो, क्योंकि सभी अपडेट्स मैं आपको इसी वीडियो के माध्यम से बताता हूँ और ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है और बहुत ही मेहनत लगता है इस वीडियो में। तो जरूर जरूर इस वीडियो को प्यार दिखाइएगा और सभी लोगों के साथ यहाँ पर शेयर कीजिएगा। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you for watching video. मिलते हैं कोई में, तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद।